मुंशी प्रेमचंद जी द्वारा लिखित एक सर्वश्रेष्ठ कहानी, अग्नि समाधि। साधु संतों के सत्संग से बुरे भी अच्छे हो जाते हैं, किंतु पयाग का दुर्भाग्य था कि उस पर सत्संग का उल्टा ही असर हुआ। उसे गांजे, चरस और भंग का चस्का पड़ गया, जिसका फल यह हुआ कि एक मेहनती उद्यमशील युवक आलस्य का उपासक बन बैठा। जीवन संग्राम में ये आनंद कहाँ? किसी वटवृक्ष के नीचे धूनी जल रही है, एक जटाधारी महात्मा विराज रहे हैं, भक्तजनों ने घेरे बैठे हुए हैं और तिल तिल पर चरस के दम लग रहे हैं। बीच बीच में भजन भी हो जाते हैं। मजूरी धातुरी में यह स्वर्ग सुख कहाँ? चिलम भरना पयाग का काम था। भक्तों को परलोक में पुण्य फल की आशा थी। पयाग को तत्काल फल मिलता था। चिलमों पर पहला हक उसी का होता था। महात्माओं के श्रीमुख से भगवत चर्चा सुनते हुए वह आनंद से विह्वल हो उठता था। उस पर आत्मविस्मृति सी छा जाती थी। वह सौरभ, संगीत और प्रकाश से भरे हुए एक दूसरे ही संसार में पहुँच जाता था। इसलिए जब उसकी स्त्री रुक्मिन रात के दस ग्यारह बज जाने पर भी उसे बुलाने आती तो पयाग को प्रत्यक्ष क्रूर अनुभव होता। संसार उसे कांटों से भरा हुआ जंगल सा दिखता। विशेषतः जब घर आने पर उसे मालूम होता कि अभी चूल्हा नहीं जला और चने चबाने की कुछ फिक्र करनी है। वह जाति का भर था, गाँव की चौकीदारी उसकी मीरास थी। दो रुपये और कुछ आने वेतन मिलता था। वर्दी और साफा मुफ्त। काम था सप्ताह में एक दिन थाने जाना, वहाँ अफसरों के द्वार पर झाड़ू लगाना, अस्तबल साफ करना, लकड़ी चीरना। पयाग रक्त के घूंट पी पी कर ये काम करता, क्योंकि अवज्ञा शारीरिक और आर्थिक दोनों ही दृष्टि से महँगी पड़ती थी। आँसू यूँ पूछते थे कि चौकीदारी में यदि कोई काम था तो इतना ही, और महीने में चार दिन के लिए दो रुपये और कुछ आने कम न थे। फिर गाँव में भी अगर बड़े आदमियों पर नहीं तो नीचों पर रोब था। वेतन पेंशन थी और जब से महात्माओं का संपर्क हुआ वह पयाग के जेब खर्च की मद में आ गई। अतएव जीविका का प्रश्न दिनों दिन चिंतोत्पादक रूप धारण करने लगा। इन सत्संगों के पहले ये दंपत्ति गाँव में मजदूरी करता था। रुक्मिन लकड़ियाँ तोड़कर बाजार ले जाती, पयाग कभी आरा चलाता, कभी हल जोतता, कभी पुर हाँकता। जो काम सामने आ जाए उसमें जुट जाता था। हंसमुख, श्रमशील, विनोदी, निर्द्वंद आदमी था और ऐसा आदमी कभी भूखों नहीं मरता। उस पर नम्र इतना कि किसी काम के लिए नहीं ना करता। किसी ने कुछ कहा और वह अच्छा भैया कहकर दौड़ा। इसलिए उसका गाँव में मान था। इसी की बदौलत निरुद्यम होने पर भी उसे दो तीन साल अधिक कष्ट न हुआ। दोनों जून की तो बात ही क्या, जब महतो को यह रिद्धि न प्राप्त थी जिनके द्वार पर बैलों की तीन तीन जोड़ियां बंधती थीं, तो पयाग किस गिनती में था। हाँ, एक जून की दाल रोटी में संदेह न था।
परंतु अब यह समस्या दिन दिन पर दिन विषमतर होती जाती थी। उस पर यह विपत्ति थी कि रुक्मिन भी अब किसी कारण से उसकी पति परायण उतनी सेवाशील, उतनी तत्पर न थी। नहीं उतनी प्रगल्भता और वाचालता में आश्चर्यजनक विकास होता जाता था। अतएव पयाग को ऐसी किसी सिद्धि की आवश्यकता थी जो उसे जीविका की चिंता से मुक्त कर दे और वह निश्चिंत होकर भगवत जन और साधु सेवा में प्रवृत्त हो जाए। एक दिन रुक्मिन बाजार में लकड़ियाँ बेचकर लौटी तो पयाग ने कहा, ला कुछ पैसे मुझे दे दे, दम लगा आऊँ। रुक्मिन ने मुंह फेर कर कहा, दम लगाने की ऐसी चाट है तो काम क्यों नहीं करते? क्या आजकल कोई बाबा नहीं है, जाकर चिलम भरो। पयाग ने त्योरी चढ़ाकर कहा, भला चाहती है तो पैसे दे दे, नहीं तो इस तरह तंग करेगी तो एक दिन कहीं चला जाऊंगा, तब रोएगी। रुक्मिन अंगूठा दिखाकर बोली, रोई मेरी बला से, तुम रहते ही हो तो कौन सोने का कौर खिला देते हो। अब भी छाती फाड़ती हूँ तब भी छाती फाड़ूंगी। तो अब यही फैसला है? हाँ हाँ, कह तो दिया मेरे पास पैसे नहीं हैं। गहने बनवाने के लिए पैसे हैं और मैं चार पैसे मांगता हूँ तो ये जवाब देती है। रुक्मिन तिनक कर बोली, गहने बनवाती हूँ तो तुम्हारी छाती क्यों फटती है? तुमने तो पीतल का छल्ला भी नहीं बनवाया, या इतना भी नहीं देखा जाता? पयाग उस दिन घर ना आया। रात के नौ बज गए। तब रुक्मिन ने किवाड़ बंद कर लिए। समझी गांव में कहीं छिपा बैठा होगा, समझता होगा मुझे मनाने आएगी, मेरी बला जाती है। जब दूसरे दिन भी पयाग ना आया तो रुक्मिन को चिंता हुई। गांव भर छान आई, चिड़िया किसी भी डाल पर ना मिली। उस दिन उसने रसोई नहीं बनाई। रात को लेटी भी तो बहुत देर तक आंखें न लगी। शंका हो रही थी, पयाग सचमुच तो विरक्त नहीं हो गया। उसने सोच उसने सोचा प्रातःकाल पत्ता पत्ता छान डालूंगी, किसी साधु संत के साथ होगा, जाकर थाने में रपट कर दूंगी। अभी तड़का ही था कि रुक्मिन थाने में चलने को तैयार हो गई। किवाड़ बंद करके निकली ही थी कि पयाग आता हुआ दिखाई दिया, पर वह अकेला न था। उसके पीछे पीछे एक स्त्री भी थी। उसकी छींट की साड़ी, रंगी हुई चादर, लंबा घूंघट और शर्मीली चाल देखकर रुक्मिन का कलेजा धक से हो गया। वह एक क्षण हाथ बुद्धि सी खड़ी रही, तब बढ़कर नई सौत को दोनों हाथों के बीच में ले लिया और उसे इस भांति धीरे धीरे घर के अंदर ले गई जैसे कोई रोगी जीवन से निराश होकर विषपान कर रहा हो। जब पड़ोसियों की भीड़ छट गई तो रुक्मिन ने पयाग से पूछा, इसे कहाँ से लाए हो? पयाग ने हंसकर कहा, घर से भागी जाती थी, मुझे रास्ते में मिल गई। घर का काम धंधा करेगी, पड़ी रहेगी। मालूम होता है मुझसे तुम्हारा जी भर गया। पयाग ने तिरछी चितवनों से देखकर कहा, दुत पगली, इसे तेरी सेवा टहल करने को लाया हूँ। नई के आगे पुरानी को कौन पूछता है? चल मन जिससे मिले वही नई है, मन जिससे ना मिले वही पुरानी। ला कुछ पैसा हो तो दे दे, तीन दिन से दम नहीं लगाया, पैर सीधे नहीं पड़ते। हाँ देख दो चार दिन इस बेचारी को खिला पिला दे, फिर तो आप ही काम करने लगेगी। रुक्मिन ने पूरा रुपया लाकर पयाग के हाथ पर रख दिया।
दूसरी बार कहने की ज़रूरत ही ना पड़ी। पयाग में चाहे और कोई गुण हो या ना हो, यह मानना पड़ेगा कि वह शासन के मूल सिद्धांतों से परिचित था। उसने भेद नीति को अपना लक्ष्य बना लिया था। एक मास तक किसी प्रकार की विघ्न बाधा न पड़ी। रुक्मिन अपनी सारी चौकड़ियाँ भूल गई थी। बड़े तड़के उठती, कभी लकड़ियाँ तोड़कर, कभी चारा काटकर, कभी उपले पाथ कर बाजार ले जाती। वहाँ जो कुछ मिलता उसका आधा तो पयाग के हत्थे चढ़ा देती, आधों में घर का काम चलता। वह सौत को कोई काम न करने देती। पड़ोसियों से कहती, बहन सौत है तो क्या है, अभी कल की बहुरिया है, दो चार महीने भी आराम से न रहेगी तो क्या याद करेगी, मैं तो हूँ काम करने को। गांव भर में रुक्मिन के शील स्वभाव का बखान होता था, पर सत्संगी घाघ पयाग सब कुछ समझता था और अपनी नीति की सफलता पर प्रसन्न होता था। एक दिन बहू ने कहा, दीदी अब तो घर में बैठे बैठे जी उबता है, मुझे भी कोई काम दिला दो। रुक्मिन ने स्नेह सिंचित स्वर में कहा, क्या मेरे मुख में कालिख पुतवाने पर लगी हुई है? भीतर का काम किए जा, बाहर के लिए मैं हूँ ही। बहू का नाम कौशल्या था, जो बिगड़कर सिलिया हो गया था। इस वक्त सिलिया ने कुछ जवाब ना दिया, लेकिन वह लौंडियों की दशा अब उसके लिए असह्य हो गई थी। वह दिन भर घर का काम करते करते मरे, कोई नहीं पूछता। रुक्मिन बाहर से चार पैसे लाती है तो घर की मालकिन बनी हुई है। अब सिलिया भी मजूरी करेगी और मालकिन का घमंड तोड़ देगी। पयाग पैसों का यार है, यह बात उससे छिपी न थी। जब रुक्मिन चारा लेकर बाजार चली गई तो उसने घर की टट्टी लगाई और गांव का रंग ढंग देखने के लिए निकल पड़ी। गांव में ब्राह्मण, ठाकुर, कायस्थ बनिए सभी थे। सिलिया ने शील और संकोच का कुछ ऐसा स्वांग रचा कि सभी स्त्रियां उस पर मुग्ध हो गईं। किसी ने चावल दिया, किसी ने दाल, किसी ने कुछ। नई बहू की आवभगत कौन न करता। पहले ही दौरे में सिलिया को मालूम हो गया कि गांव में पिसनहारी का स्थान खाली है और वह इस कमी को पूरा कर सकती है। वह यहाँ से घर लौटी तो उसके सिर पर गेहूं से भरी हुई एक टोकरी थी। पयाग ने पहर रात ही से चक्की की आवाज़ सुनी तो रुक्मिन से बोला, आज तो सिलिया अभी से पीसने लगी। रुक्मिन बाजार से आटा लाई थी। अनाज और आटे के भाव में विशेष अंतर न था। उसे आश्चर्य हुआ कि सिलिया इतने सवेरे क्या पीस रही है। उठकर कोठरी में आई तो देखिए सिलिया अंधेरे में बैठी कुछ पीस रही है। उसने जाकर उसका हाथ पकड़ लिया और टोकरी को उठाकर बोली, तुझसे किसने पीसने को कहा, किसका अनाज पीस रही है? सिलिया ने निशंक होकर कहा, तुम जाकर आराम से सोती क्यों नहीं? मैं पीसती हूँ तो तुम्हारा क्या बिगड़ता है? चक्की की घुमर घुमर भी नहीं सही जाती। लाओ टोकरी दे दो, बैठे बैठे कब तक खाऊंगी, दो महीने तो हो गए। मैंने तो तुझसे कुछ कहा नहीं। तुम कहो चाहे ना कहो, अपना धर्म भी तो कुछ है। तू अभी यहाँ के आदमियों को नहीं जानती। आटा तो पिसाते सबको अच्छा लगता है, पैसे देते रोते हैं। किसका गेहूं है, मैं सवेरे उसके सिर पर पटक आऊंगी।
सिलिया ने रुक्मिन के हाथ से टोकरी छीन ली और बोली, पैसे क्यों ना देंगे? कुछ बेगार करती हूँ। तू ना मानेगी। तुम्हारी लौंडी बनकर ना रहूँगी। यह तकरार सुनकर पयाग भी आ पहुँचा और रुक्मिन से बोला, काम करती है तो करने क्यों नहीं देती? अब क्या जन्म भर बहुरिया ही बनी रहेगी? हो गए दो महीने। तुम क्या जानो, नाक तो मेरी कटेगी। सिलिया बोल उठी तो क्या कोई बैठे बैठे खिलाता है? चौका, बर्तन, झाड़ू, बहारू, रोटी, पानी, पीसना, कूटना, ये कौन करता है? पानी खींचते खींचते मेरे हाथों में ढट्टे पड़ गए हैं, मुझसे अब ये सारा काम ना होगा। पयाग ने कहा तो तू ही बाजार जाया कर, घर का काम रहने दे, रुक्मिन कर लेगी। रुक्मिन ने आपत्ति की, ऐसी बात मुँह से निकालते लाज नहीं आती? तीन दिन की बहुरिया बाजार में घूमेगी तो संसार क्या कहेगा? सिलिया ने आग्रह करके संसार क्या कहेगा, क्या कोई ऐसा ऐब करने जाती हूँ? सिलिया की डिग्री हो गई, आधिपत्य रुक्मिन के हाथ से निकल गया। सिलिया की अमलदारी हो गई। जवान औरत थी, गेहूँ पीस कर उठी तो औरों के साथ घास छीलने चली गई। इतनी घास छीली कि सब दंग रह गए। गट्ठा उठाए ना उठता था। जिन पुरुषों को घास छीलने का बड़ा अभ्यास था उनसे भी उसने बाजी मार ली। यह गट्ठा बारह आने का बिका। सिलिया ने आटा, चावल, दाल, तेल, नमक, तरकारी, मसाला सब कुछ लिया और चार आने बचा भी लिए। रुक्मिन ने समझ रखा था कि सिलिया बाजार से दो चार आने पैसे लेकर लौटेगी तो उसे डांटूँगी और दूसरे दिन से फिर बाजार जाने लगूँगी, फिर मेरा राज्य हो जाएगा। पर यह सामान देखे तो आंखें खुल गईं। पयाग खाने बैठा तो मसालेदार तरकारी का बखान करने लगा। महीनों से ऐसी स्वादिष्ट वस्तु मयस्सर न हुई थी, बहुत प्रसन्न हुआ। भोजन करके वह बाहर जाने लगा तो सिलिया बरोठे में खड़ी मिल गई। बोला, आज कितने पैसे मिले? बारह आने मिले थे। सब खर्च कर डाले, कुछ बचे हो तो मुझे दे दो। सिलिया ने बचे हुए चार आने पैसे दे दिए। पयाग पैसे खनखनाता हुआ बोला, तूने तो आज माला माल कर दिया। रुक्मिन तो दो चार पैसों में ही टाल देती थी। मुझे गाड़ कर रखना थोड़े ही है, पैसा खाने पीने के लिए है, गाड़ने के लिए नहीं। अब तू ही बाजार जाया कर, रुक्मिन घर का काम करेगी। रुक्मिन और सिलिया में संग्राम छिड़ गया। सिलिया पयाग पर अपना आधिपत्य जमाए रखने के लिए जान तोड़कर परिश्रम करती। पहर रात ही से उसकी चक्की की आवाज़ कानों में आने लगती। दिन निकलते ही घास लाने चली जाती और ज़रा देर सुस्ता कर बाजार की राह लेती। वहाँ से लौटकर भी वह बेकार ना बैठती, कभी सन काटती, कभी लकड़ियाँ तोड़ती। रुक्मिन उसके प्रबंध में बराबर ऐब निकालती और जब अवसर मिलता तो गोबर बटोर कर उपले पाथती और गांव में बेचती। पयाग के तो दोनों हाथों में लड्डू थे। स्त्रियां उसे अधिक से अधिक पैसा देने और स्नेह का अधिकांश देकर अपने अधिकार में लाने का प्रयत्न करती रहती। पर सिलिया ने कुछ ऐसी दृढ़ता से आसन जमा लिया था कि किसी तरह हिलाए न हिलती थी। यहाँ तक कि एक दिन दोनों प्रतियोगियों में खुल्लम खुल्ला ठन गई। एक दिन सिलिया घास लेकर घर लौटी तो पसीने से तर थी। फागुन का महीना था, धूप तेज थी।
उसने सोचा नहाकर तब बाजार जाऊँगी। घास द्वार पर ही रखकर वह तालाब में नहाने चली गई। रुक्मिन ने थोड़ी सी घास निकालकर पड़ोसिन के घर में छिपा दी और गट्ठे को ढीला करके बाँध दिया। सिलिया नहाकर लौटी तो घास कम मालूम हुई। रुक्मिन से पूछा, उसने कहा, मैं नहीं जानती। सिलिया ने गालियाँ देनी शुरू कर दी। जिसने मेरी घास छुई हो उसकी देह में कीड़े पड़े, उसके बाप और भाई मर जाएँ, उसकी आँखें फूट जाएँ। रुक्मिन कुछ देर तक तो जब्त किए बैठी रही। आखिर खून में उबाल आ ही गया। झल्लाकर उठी और सिलिया के दो तीन तमाचे लगा दिए। सिलिया छाती पीट पीट कर रोने लगी। सारा मोहल्ला जमा हो गया। सिलिया की सुबुद्धि और कार्यशीलता सभी की आँखों में खटकती थी। वह सबसे अधिक घास क्यों छीलती है, सबसे ज़्यादा लकड़ियाँ क्यों लाती है, इतने सवेरे क्यों उठती है, इतने पैसे क्यों लाती है। इन कारणों ने उसे पड़ोसियों की सहानुभूति से वंचित कर दिया था। सब उसी को बुरा भला कहने लगी। मुट्ठी भर घास के लिए इतना उधम मचा डाला, इतनी घास तो आदमी झाड़ कर फेंक देता है। घास ना हुई सोना हुआ। तुझे तो सोचना चाहिए था, अगर किसी ने ले ही लिया है तो वह है तो गाँव घर का ही, बाहर का कोई चोर तो आया नहीं। तूने इतनी गालियाँ दी तो किसको दी? पड़ोसियों ही को तो दी हैं। संयोग से उस दिन पयाग थाने गया हुआ था। शाम को थका मांदा लौटा तो सिलिया से बोला, ला कुछ पैसे दे दे तो दम लगा आऊं, थक कर चूर हो गया हूँ। सिलिया उसे देखते ही हाय हाय करके रोने लगी। पयाग ने घबरा कर पूछा, क्या हुआ, क्यों रोती है? कहीं गमी तो नहीं हो गई? नहर से कोई आदमी तो नहीं आया? अब इस घर में मेरा रहना ना होगा, अपने घर जाऊंगी। अरे कुछ मुंह से तो बोल, क्या हुआ? गांव में किसी ने गाली दी? किसने गाली दी है? घर फूंक दूं, उसका चालान करवा दूं। सिलिया ने रो रो कर सारी कथा कह सुनाई। पयाग पर आज थाने में खूब मार पड़ी थी, झल्लाया हुआ था। वह कथा सुनी तो देह में आग लग गई। रुक्मिन पानी भरने गई थी। वह भी घड़ा भी न रखने पाई थी कि पयाग उस पर टूट पड़ा और मारते मारते बेदम कर दिया। वह मार का जवाब गालियों से देती थी और पयाग हर एक गाली पर उसे झल्ला झल्ला कर मारता था। यहाँ तक कि रुक्मिन के घुटने फूट गए, चूड़ियाँ टूट गईं। सिलिया बीच बीच में कहती जाती थी, वाह रे तेरा दीदा, वाह रे तेरी जबान, ऐसी तो औरत ही नहीं देखी। औरत काहे को डायन है, जरा भी मुंह में लगाम नहीं। किंतु रुक्मिन उसकी बातों को मानो सुनती ही ना थी। उसकी सारी शक्ति पयाग को कोसने में लगी हुई थी। पयाग मारते मारते थक गया, पर रुक्मिन की जबान न थकी। बस यही रट लगी हुई थी, तू मर जा, तेरी मिट्टी निकले, तुझे भवानी खाएं, तुझे मिर्गी आए। पयाग रह रहकर क्रोध से तिलमिला उठता और आकर दो चार लातें जमा देता। पर रुक्मिन को अब शायद चोट ही न लगती थी। वह जगह से हिलती भी न थी। सिर के बाल खोले जमीन पर बैठी इन्हीं मंत्रों का पाठ कर रही थी। उसके स्वर में अब क्रोध न था, केवल एक उन्मादमय प्रवाह था। उसकी समस्त आत्मा हिंसा कामना की अग्नि से प्रज्वलित हो रही थी। अंधेरा हुआ तो रुक्मिन उठकर एक ओर निकल गई, जैसे आंखों से आंसू की धार निकलती है। इसलिए भोजन बना रही थी। उसने उसे जाते देखा भी, पर कुछ पूछा नहीं। द्वार पर पयाग बैठा चिलम पी रहा था, उसने भी कुछ ना कहा।
जब फ़सल पकने लगती थी तो डेढ़ दो महीने तक पयाग को हार की देखभाल करनी पड़ती थी। उसे किसानों से दोनों फ़सलों पर हल पीछे कुछ अनाज बंधा हुआ था। माघ ही में वह हार के बीच में थोड़ी सी ज़मीन साफ़ करके मड़ैया डाल लेता था और रात को खा पी कर आग, चिलम और तंबाकू चरस ले हुए इसी मड़ैया में जाकर पड़ा रहता था। चैत के अंत तक उसका यही नियम था। आजकल वही दिन थे। फ़सल पकी हुई तैयार खड़ी थी। दो चार दिन में कटाई शुरू होने वाली थी। पयाग ने दस बजे रात तक रुक्मिन की राह देखी। फिर यह समझकर कि शायद किसी पड़ोसन के घर सो रही होगी, उसने खा पी कर अपनी लाठी उठाई और सिलिया से बोला, किवाड़ बंद कर ले, अगर रुक्मिन आए तो खोल देना और मना जुनाकर थोड़ा बहुत खिला देना। तेरे पीछे आज इतना तूफ़ान हो गया, मुझे ना जाने इतना गुस्सा कैसे आ गया। मैंने उसे कभी फूल की छड़ी से भी ना छुआ था। कहीं बूढ़ धांस ना मरी हो तो कल आफत आ जाए। सिलिया बोली, ना जाने वह आएगी कि नहीं, मैं अकेली कैसे रहूँगी, मुझे डर लगता है। तो घर में कौन रहेगा? सूना घर पाकर कोई लोटा थाली उठा ले जाए तो? डर किस बात का? फिर रुक्मिन तो आती ही होगी। सिलिया ने अंदर से टट्टी बंद कर ली। पयाग हार की ओर चला। चरस की तरंग में यह भजन गाता जाता था। ठगनी क्या नैना झमकावे, कद्दू काट मृदंग बनावे, नींबू काट मजीरा, पाँच तरोई मंगल गावे, नाचे बालम खीरा। रूपा पहिर के रूप दिखावे, सोना पहिर रिझावे, गले डाल तुलसी की माला, तीन लोक भरमावे ठगनी। सहसा सिवाने पर पहुँचते ही उसने देखा कि सामने हार में किसी ने आग जलाई। एक क्षण में ज्वाला सी दहक उठी। उसने चिल्लाकर पुकारा, कौन है वहाँ? अरे ये कौन आग जलाता है? ऊपर उठती ज्वालाओं में अपनी आग्नेय जेवा से उत्तर दिया। अब पयाग को मालूम हुआ कि उसकी मड़ैया में आग लगी हुई है। उसकी छाती धड़कने लगी। इस मड़ैया में आग लगाना रुई के ढेर में आग लगाना था। हवा चल रही थी। मड़ैया के चारों ओर एक हाथ हटकर पकी हुई फ़सल की चादर सी बिछी हुई थी। रात में भी उसका सुनहरा रंग झलक रहा था। आग की एक लपट, केवल एक जरा सी चिंगारी सारे हार को भस्म कर देगी। सारा गाँव तबाह हो जाएगा। इसी हार से मिले हुए दूसरे गाँव के भी हार थे, वे भी जल उठेंगे। ओह, लपटें बढ़ती जा रही हैं। अब विलंब करने का समय न था। पयाग ने अपना उपला और चिलम वहीं पटक दिया और कंधों पर लोह बंद लाठी रखकर बेतहाशा मड़ैया की तरफ़ दौड़ा। मेड़ों से जाने में चक्कर था, इसलिए वह खेतों में से होकर भागा जा रहा था। प्रतिक्षण ज्वाला प्रचंडतर होती जाती थी और पयाग के पाँव और तेज़ी से उठ रहे थे। कोई तेज घोड़ा भी इस वक्त उसे पा ना सकता था। अपनी तेज़ी पर उसे स्वयं आश्चर्य हो रहा था। जान पड़ता था पाँव भूमि पर पड़ते ही नहीं। उसकी आँखें मड़ैया पर लगी हुई थीं। दाहिने बाएँ से और कुछ ना सूझता था। इसी एकाग्रता ने उसके पैरों में पर लगा दिए थे। न दम फूलता था, न पाँव थकते थे। तीन चार फरलांग उसने दो मिनट में तय कर लिए और मड़ैया के पास जा पहुँचा। मड़ैया के आसपास कोई ना था। किसने यह कर्म कर किया है यह सोचने का मौका ना था। उसे खोजने की तो बात ही थी लेकिन टाइम न था। प्रयाग का संदेह रुक्मिन पर हुआ, पर यह क्रोध का समय न था। ज्वालाएँ कुचाली बालकों की भांति ठट्टा मारती, धक्कम धक्का करती, कभी दाहिनी ओर लपकती, कभी बाईं तरफ़। बस ऐसा मालूम होता था कि लपट अब खेत तक पहुँची, अब पहुँची। मानो ज्वालाएँ आग्रहपूर्वक क्यारियों की ओर बढ़ती और असफल होकर दूसरी बार फिर दूने वेग से लपकती थी। आग कैसे बुझे? लाठी से पीटकर बुझाने का गौ न था। वह तो निरी मूर्खता थी। फिर क्या हो, फ़सल जल गई तो फिर वह किसी को मुँह न दिखा सकेगा। आह, गाँव में कोहराम मच जाएगा, सर्वनाश हो जाएगा। उसने ज़्यादा नहीं सोचा। गंवारों को सोचना नहीं आता। पयाग ने लाठी संभाली, ज़ोर से एक छलांग मारकर आग के अंदर मड़ैया के द्वार पर जा पहुँचा। जलती हुई मड़ैया को अपनी लाठी पर उठाया और उसे सिर पर लिए सबसे चौड़ी मेड़ पर गाँव की तरफ़ भागा। ऐसा जान पड़ा मानो कोई अग्नियान हवा में उड़ा जा रहा है। फूस की जलती हुई धज्जियाँ उसके ऊपर गिर रही थी, पर उसे इसका ज्ञान तक न था। एक बार एक मूठा अलग होकर उसके हाथ पर गिरा, सारा हाथ भुन गया, पर उसके पाँव पल भर भी नहीं रुके। हाथों में जरा भी हिचक न हुई। हाथों का हिलना खेती का तबाह होना था। पयाग की ओर से अब कोई शंका नहीं थी। अगर भय था तो यही कि मड़ैया का वह केंद्र भाग जहाँ लाठी का कुंदा डालकर पयाग ने उसे उठाया था, ना जल जाए, क्योंकि छेद के फैलते ही मड़ैया उसके ऊपर आ गिरेगी और अग्नि समाधि में मग्न कर देगी। पयाग यह जानता था और हवा की चाल से उड़ा चला जाता था। चार फरलांग की दौड़ है। मृत्यु अग्नि का रूप धारण किए हुए पयाग के सर पर खेल रही है और गाँव की फ़सल पर। उसकी दौड़ में इतना वेग है कि ज्वालाओं का मुँह पीछे को फिर हो गया और उसकी दाहक शक्ति का अधिकांश वायु से लड़ने में लग रहा है। नहीं तो अब तक बीच में आग पहुँच गई होती और हाहाकार मच गया होता। एक फरलांग तो निकल गया। पयाग की हिम्मत ने हार नहीं मानी। वह दूसरा फरलांग भी पूरा हो गया। देखना पयाग दो फरलांग की और कसर है। पाँव जरा भी सुस्त ना हो, ज्वाला लाठी के कुंदे पर पहुँची और तुम्हारे जीवन का अंत है। मरने के बाद भी तुम्हें गालियाँ मिलेंगी। तुम अनंत काल तक आहों की आग में जलते रहोगे। बस एक मिनट और, अब केवल दो खेत और रह गए। सर्वनाश, लाठी का कुंदा निकल गया। मड़ैया नीचे खिसक रही, अब कोई आशा नहीं। पयाग प्राण छोड़कर दौड़ रहा, वह किनारे का खेत आ पहुँचा। अब केवल दो सेकंड का और मामला है। विजय का द्वार सामने बीस हाथ पर खड़ा स्वागत कर रहा है। उधर स्वर्ग है, इधर नरक, मगर वह मड़ैया खिसकती हुई पयाग के सिर पर आ पहुँची। वह अब भी उसे फेंक कर अपनी जान बचा सकता है, पर उसे प्राणों का मोह नहीं। वह उस जलती हुई आग को सिर पर लिए भागा जा रहा है, वहाँ उसके पाँव लड़खड़ाए। अब यह क्रूर अग्नि लीला नहीं देखी जाती। एकाएक स्त्री सामने के वृक्ष के नीचे से दौड़ती हुई पयाग के पास पहुँची। यह रुक्मिन थी।
उसने तुरंत पयाग के सामने आकर गर्दन झुकाई और जलती हुई मड़ैया के नीचे पहुंचकर उसे दोनों हाथों पर ले गया। उसी दम पयाग मूर्छित होकर गिर पड़ा। उसका सारा मुँह झुलस गया था। रुक्मिन उसके अलाव के लिए एक सेकंड में खेत के डाणे पर आ पहुँची, मगर इतनी दूर में उसके हाथ जल गए, मुँह जल गया, कपड़ों में आग लग गई। उसे अब इतनी सुधि भी ना थी कि मड़ैया के बाहर निकल आए। वह मड़ैया को लिए हुए गिर पड़ी। इसके बाद कुछ देर तक मड़ैया हिलती रही, रुक्मिन हाथ पाँव फेंकती रही, फिर अग्नि ने उसे निगल लिया। रुक्मिन ने अग्नि समाधि ले ली। कुछ देर के बाद पयाग को होश आया। सारी देह जल रही थी। उसने देखा वृक्ष के नीचे फूस की लाल आग चमक रही है। उठकर दौड़ा और पैर से आग को हटा दिया। नीचे रुक्मिन की अधजली लाश पड़ी हुई थी। उसने बैठकर दोनों हाथों से मुँह ढांप लिया और रोने लगा। प्रातःकाल गाँव के लोग पयाग को उठाकर उसके घर ले गए। एक सप्ताह तक उसका इलाज होता रहा पर बचा नहीं। कुछ तो आग ने जलाया था और जो कुछ कसर थी वह शोक अग्नि ने पूरी कर दी।